Hello my beautiful soul family, how are you? I hope you all are doing well. Uh, thank you so much आप सभी के प्यार के लिए, thank you so much आप सभी के इतने सपोर्ट के लिए, thank you, love you. आज हम देखने वाले हैं कि Kon Ha Jo Apke Liye Pyaar की फीलिंग्स रखता है, Kon Ha Jo Apke Liye love feelings रखता है। ओके, सो या आज हम यही रीडिंग करने वाले हैं। I know it's a different topic, it's a new topic, so let's start with your reading. So yeah with two of cups card here, wait a minute, with two of cups card here, आप ये कार्ड के थ्रू ही मैं आपकी रीडिंग करने वाली हूँ यहाँ पे, ठीक है। सो या मुझे ऐसा नज़र आ रहा है ये जो भी पर्सन है, दे, दे वांट you not, ये नहीं है कि हाँ बस आपका कुछ समय के लिए ये साथ, uh, रहना चाहते हैं आपके, नहीं। I am saying here कि लॉन्ग टर्म, uh, रिलेशनशिप ये पर्सन रखना चाहते हैं। मुझे एक सॉन्ग याद आ रहा था, देखो it's, it's a funny song, I, I, I mean बहुत ही, बहुत ही पॉपुलर सॉन्ग है, फनी नहीं कहूँगी लेकिन हाँ आपको फनी लग सकता है। सात समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, ये बहुत ही, आ, मतलब पुराना सॉन्ग है। सो ये कोई ऐसा पर्सन है जो आपके लिए ना समुंदर, वैसे तो समुंदर <laughs> ठीक है, तो ये पर्सन है ना, पता नहीं सॉन्ग ही वैसे रॉन्ग है, ठीक है। आ, ये पर्सन है ना आपके लिए हर एक ज़मीन को मतलब पार कर जाएगा, हर एक बाउंड्री जो होती है ना, आ, मतलब देशों के बीच में, और समुद्रों को पार कर जाएगा, ऐसी हिम्मत रखता है ये पर्सन। I know आपको थोड़ी हंसी भी आ रही होगी, ठीक है, लेकिन ये पर्सन रियलिटी में ये उनका ए, कह लीजिए कि ये पर्सन सच में इतना फील करते हैं। ओके, that's why मैंने ये बोला है। कोई ऐसे पर्सन है जो अगर आप गुस्से में जाना भी चाहते हो ना, वो आपका हाथ नहीं छोड़ेंगे, ये आपका हाथ नहीं छोड़ेंगे, चाहे अगर आप गुस्से में जाना चाहते हो ना, फिर भी आपका हाथ नहीं छोड़ेंगे। They are like this, no I just want you, कोई नहीं मैं सॉरी बोल दूंगा या बोल दूंगी, <laughs> like this. Okay, so yeah please angels tell me, please please tell me, Kon Ha Jo मेरे व्यूअर्स के लिए लव फीलिंग्स रखता है, Kon Ha एंजल्स ये?
Oh my God, page of cups. Okay, so ये कोई ऐसा पर्सन है जिसे आप नहीं जानते, I think ये सिर्फ ड्रीम्स में आपके बारे में सोचते रहते हैं। ये कोई ऐसे पर्सन है जिसके बारे में अभी तक आपको नहीं पता है that they like you और they love you like this. Okay, ये कोई आपके सीक्रेट एडमायरर हो सकते हैं, ये कोई ऐसे पर्सन हो सकते हैं जो, अ, बहुत ज़्यादा आपके लिए फील करते हैं बट बताने से डरते हैं। मुझे एक सॉन्ग और याद आ रहा है, I know आप बोलोगे कि दी <laughs> मैंने कमेंट पढ़ा कि आप तो है ना ऐसा, अ, अ, अपना गाने का भी शौक पूरा कर रहे हो साथ साथ में। <laughs> सो या thank you, ऐसा है क्योंकि मुझे पसंद है सिंगिंग करना। ओके, यहाँ पे मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है कि ये पर्सन है ना, वो सॉन्ग याद आ रहा है, बताना भी नहीं आता जताना भी हमें नहीं आता, हमें तुमसे मोहब्बत है, I don't know, ऐसा कुछ सॉन्ग है ये, तो आप इसे सुन सकते हो। Okay, so please angels, please angels tell me कि कौन है ये पर्सन जो मेरे व्यूवर्स के लिए लव फीलिंग्स रखता है। ओके, आप में से किसी का नाम राहुल हो सकता है। Okay okay, the lovers card है। ओके, महम, ओ, क्या नाम था, मह, महमद, अहमद, सॉरी अहमद, अहमद किसी का नाम हो सकता है। Okay, so I am seeing here, मैंने ना फिर से मैं है ना मैं यहाँ पे भी ये चीज़ देख पा रही थी, मे बी आप तीरंदाजी में हो ये, I think निशाना बाजा है, I don't know, ऐसा कुछ, ठीक है। ओके, या फिर इनके हाथ पे कोई ऐसा टैटू हो बनवा रखा हो इन्होंने, ऐसा कुछ। धनु किसी का नाम हो सकता है, धनुष किसी का नाम हो सकता है। मे बी साउथ में एक एक्टर है Dhanush, I think maybe वो उनको पसंद करते हो, आप उन्हें लाइक करते हो, मे बी फॉर सम हो सकता है। Okay, with the lovers card हम सीइंग here कि ये वो पर्सन हो सकते हैं जिसे आप जानते हो, आप भी प्यार करते हो, ऐसा हो सकता है। मे बी किसी का नाम शिव हो सकता है, मे बी किसी का नाम रुद्र हो सकता है, ओके, मे बी किसी का नाम सिया हो सकता है, ओके, मे बी किसी का नाम यहाँ पे, अ, रस, अ, क्या बोलते हैं, रुखसार हो सकता है, अफरी, अफरीन हो सकता है। I don't know ये है क्या नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे बस देख के बता रही हूँ आपको। ओके, किसी का नाम यहाँ पे नसीब भी हो सकता है क्या, I don't know, हो, हो क्या, I don't know, <laughs> ठीक है।
मैं Ahmad, Mohammad, I don't know, ऐसा कुछ। Okay, please angels tell me. आपके नाम में ए एफ आर आता हो, एस आता हो, अशरफ किसी का नाम हो सकता है। ओके, या फिर किसी का नाम यहाँ पे आ, Surjeet, Sarabjit, I don't know, ऐसा कुछ नाम। Because I am seeing here S, okay, मैं यहाँ पे एस देख पा रही हूँ, वी देख पा रही हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे जो है एफ देख पा रही हूँ, ठीक है, एफ के साथ साथ हम seeing here heart. Okay, so maybe ये कोई ऐसा पर्सन हो जो जो लव गुरु हो, ऐसा कुछ। Okay, please angels tell me. ऐसे धीरे धीरे मुझे भी लग रहा है कि हाँ लव गुरु की प्रोसेस पे चल रही हूँ, क्योंकि है ना जो जितनी भी पर्सनल रीडिंग आती हैं रिगार्डिंग लव आते हैं एंड I like it. हाँ भाई, जब मैं उन उनकी एनर्जी देखती हूँ, ठीक है, कुछ की बहुत ही अजीब भी आ जाती है कि हाँ मे बी वैसा नहीं जैसा सामने वाले ने सोचा हो। Okay, it's a queen of cups, it's a high priestess, it's a knight of cups. Okay, so ये वो पर्सन है जिसने मे बी अभी तक आ, आ, आपको फीलिंग नहीं बताई, लेकिन आपको पता है। They are like mysterious type of person जिन्होंने कभी अपनी फीलिंग्स जाहिर नहीं की, स्पिरिचुअल हो सकते हैं, अलाइन हो सकते हैं यूनिवर्स के साथ, but you feel them, you you feel for them and they feel for you. वो आपके लिए फील करते हैं, आप उनके लिए फील करते हो। अगर ऐसा नहीं है तो ये एक सीक्रेट एडमायरर है आपका जो आपको बताना चाहता है, और बहुत जल्द ऐसा हो सकता है कि ये पर्सन आपको अपनी फीलिंग्स जाहिर कर दें। अशी असीम किसी का नाम हो सकता है क्या? है क्या? ओके, असीम, ओके असीम हो सकता है। Okay, please angels. रिहा, रिहा किसी का नाम हो सकता है, Riya, Riha. Okay, devil card, okay, with the temperance card, जिससे हम सेइंग है ये कोई मेडिकल फील्ड से हो सकता है या फिर कोई मैजिशियन, सॉरी सॉरी मैजिशियन नहीं, बैलेंस करते हो सिचुएशंस को, प्रोफेशनल पर्सनल लाइफ को कभी भी मिक्सअप नहीं होने देते, बैलेंस करना आता है, इमोशनल और जो इनकी प्रैक्टिकल साइड है उनको बैलेंस में रखते हैं, ऐसे पर्सन हो सकते हैं। एंड ये I am saying here इनकी आइज़ बहुत ही ज़्यादा <laughs> ऐसा ऐसे इनके आइज़ आइज़ की हिप्नोटाइज कर ले सामने वाले को <laughs> एकदम।
Okay, with the knight of cups card है, मैं ये देख पा रही हूँ कि ये पर्सन मे भी आपको बहुत जल्द अपनी फीलिंग्स जाहिर कर रहे हैं एंड दे आर थिंकिंग कि आपको अप्रोच किया जाए, ये जो भी पर्सन है। And they are first of all ये बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल है या फिर आप हो। अगर आपको अपने थर्ड आई चक्रा के पास ऐसे कोई फीलिंग होती है, कोई बहुत कुछ हो रहा है महसूस आपको होता है, that's mean you are spiritual. अगर आपको ड्रीम में मून दिख दिख रहा है, कोई कैट दिख रही है, that's mean you are spiritual. Okay, so yeah queen of cups card है, मैं यहाँ यहाँ पे देख पा रही हूँ पर्सन आपके लिए हाईली लव फील करते हैं ये person with the queen of cups and and with devil card, ये अटैच है आपसे with the lovers card. They are really very blessed कि हाँ भाई मतलब इन इनको इतनी इंट्यूशन मिल रही है यूनिवर्स की तरफ से। एंड ये कोई ऐसा पर्सन हो सकता है जो गॉड गिफ्टेड हो किसी चीज़ की वजह से, या फिर आप। एंड मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ एंजल्स की ब्लेसिंग्स, ये टैटूज हो सकते हैं इनके हाथ पे बहुत ज़्यादा। एंड मे बी किसी का नाम रोज़ हो। ओके, मे बी आप उन्हें प्यार से गुलाबो बोलते हो, I don't know Gulabo because यहाँ पे गुलाब है, या फिर कोई नाम हो सकता है। ओके, मे बी रोज़ उनका नाम हो, जास्मिन उनका नाम हो, कोई फ्लावर से नेम स्टार्ट होता हो, I don't know, Pushpa, I don't think so, लेकिन हो सकता है। Okay, that's all for you. I hope you like this video, enjoy this video. अगर आपको रीडिंग पसंद आई है लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, subscribe my channel if you are new here, bell icon को प्रेस कर दीजिए। If you want your personal reading तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे। Love you all, bye, take care.